नमस्कार दोस्तों, आज हम सीखेंगे कि एस एस ओ I D पर प्रथम अधिघोषणा पत्र फर्स्ट declaration form कैसे भरते हैं। उसके लिए आप कोई सा भी ब्राउज़र खोलेंगे और उसमें आप एस एस ओ टाइप करेंगे, ठीक है ना। एस एस ओ टाइप करने के बाद इस प्रकार से आपका पेज खुल जाएगा। यहाँ पे आपका जो पहला पेज है राजस्थान सिंगल साइन, यहाँ क्लिक करेंगे, ये पेज खुलेगा। यहाँ पर आपको एस एस ओ I D और पासवर्ड कैप्चा डालकर आप यहाँ लॉगिन करेंगे। इस प्रकार नया पेज खुल जाएगा। यहाँ पर आपको एस I P F के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ ये नया पेज खुला, यहाँ सेंड एनीवे पर क्लिक करेंगे और एक नया पेज खुल जाएगा। यहाँ पर ये जो पेज आता है इसको आपको क्लोज कर देना है और फिर आपको यहाँ पर ये ट्रांजैक्शन लिखा है। ट्रांजैक्शन में पहला ही आपका लिखा हुआ है first S I first declaration. देखिए मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ, ये SI first declaration है, ठीक है ना। इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपका ये सारा डाटा ओपन हो जाएगा। इसमें आपकी जो एप्लीकेशन डेट आ जाएगी, जिस दिन आप सबमिट कर रहे हैं, आईडी आ जाएगी। और यहाँ पर आपका देखिए क्या है, एम्प्लॉय से संबंधित सारी की सारी एंट्रीज हो जाएगी। यहाँ पर मेन आपको बेसिक देखना है। क्या देखना साथियों? बेसिक जो आपका देखिए यहाँ पे दे रखा है ये तैंतीस आठ सौ, और ये अगर कम है या ज़्यादा है तो आप डी डी ओ की एस एस I D पर जाकर उसको सही कर सकते हैं। और यहाँ पर आप प्रीमियम सेलेक्ट करनी है। यहाँ पर प्रीमियम देखिए तीन आती है, बाईस सौ, तीन हज़ार, पाँच हज़ार। बेसिक के अनुसार दो स्टेप आगे तक ले सकते हैं। आप चाहे तो पहली सब प्रीमियम पे ही सबमिट कर सकते हैं। इसके बाद आपकी देखिए date of retirement, date of risk cover और ये सब आ जाता है। इसके बाद आपको यहाँ पर नीचे सबमिट का ऑप्शन दिया हुआ है। इस सबमिट के ऊपर आप क्या करेंगे, क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ लिखा हुआ are you sure want to submit your first declaration form, तो आप यहाँ लिखेंगे ओके।
ठीक है ना। और यहाँ पर अगर आपने पहले भर दिया है तो फर्स्ट डिक्लेरेशन ऑलरेडी एग्जिस्ट आएगा, नहीं भरा है तो यहाँ पे आपको ओके कर देना है। और यह जो फॉर्म आपने सबमिट किया है वो आपका डीडीओ को यहाँ पर पेंडिंग रहेगा, उसको आपको डीडीओ की एसएसओ आईडी पर जाकर आपको एलडीसी SI पर फॉरवर्ड करना है। उसी के बाद आपके si_नंबर अलॉट होंगे, अन्यथा नहीं होंगे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।